ईरान के air strike से बौखलाया Pakistan. ये खबर तो सुनी होगी आपने, अगर नहीं सुनी तो सुन के जाना, नहीं तो आप Gyan Ke Andhe हो। आखिर Pakistan और ईरान के रिश्ते कैसे खराब हुए कि एक समय पे एक दूसरे को भाई कहने वाले दो देश अचानक दुश्मन कैसे बन गए? दरअसल बात यह है, मंगलवार रात को ईरान ने Pakistan के Balochistan में ड्रोन और missile से हमला किया है। ईरान ने आतंकवादी संगठन Jaish al-Adl को निशाना बनाया है, उसके ठिकाने को टारगेट बनाया गया है। Pakistan और ईरान की दोस्ती में दरार आनी तब शुरू हुई जब उन्नीस सौ उनासी में ईरान शिया मुस्लिम वाला देश बन गया, जबकि Pakistan की ज्यादातर आबादी सुन्नी मुस्लिम की है। दोनों की मान्यताओं में जमीन और आसमान का फर्क है और समय समय पर दोनों देशों में विवाद छिड़ते रहते हैं। पर इस बार Pakistan ने माना कि ईरान बार बार हम पे हमला कर रहा है। Pakistan जो कहता है कि हम आतंकवाद को बढ़ावा नहीं देते, अब वो रंगे हाथ पकड़ा जा चुका है कि वो अपने देश में आतंकवाद को पनाह दे रहा है, क्योंकि Jaish al-Adl इस आतंकवाद संगठन के ऑफिशियल स्टेटमेंट से साफ पता चलता है कि Pakistan अपने ही देश में आतंकवाद को पनाह दे रहा है, अपने ही देश में Pakistan आतंकवाद को बढ़ावा दे रहा है। और आपको एक और बात बता दे, Iran Pakistan पर हमला करने से पहले इराक और सीरिया पर ताबड़तोड़ missile से हमला कर चुका है। आतंकवादी संगठन Jaish al-Adl ने कई बार ईरानी सुरक्षा बलों पर हमले किए हैं। पिछले ही साल Pakistan सुन्नी आतंकवादी संगठन Jaish al-Adl ने ईरान के सिस्तान में एक पुलिस स्टेशन पर हमला किया था, जिसमें बारह पुलिस अधिकारी और पुलिसकर्मी की जान चली गई थी। ईरान ने इस हमले का बदला लेते हुए Pakistan को मुंह तोड़ जवाब दिया है। ईरान के इस ताबड़तोड़ हमले से दुनिया भी हैरान है। Pakistan हमेशा से आतंकवाद संगठन को बढ़ावा देता रहा है। ईरान ने उसी तरह से हमला किया जैसे भारत ने Pakistan को उरी हमले के बाद सबक सिखाया था। इस मामले में आपका क्या कहना है, आप कमेंट सेक्शन में बताओ, और जब तक Gyan Ke Andhe मत बनो।